हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका मेरे चैनल एंड के ग्राफिक्स में जहां पर मैं आपके लेकर आता हूँ फोटोशॉप टूटोरियल्स तो आज के एपिजोड में हम यह जानेंगे कि कैसे हम फेस पे लगे पिंपल्स जो होते हैं उनको हम कैसे देगिंग कर सकते हैं वह भी बहुत ही असान तरीके से तो जादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए हम देखते हैं उस्तो इसके लिए मैंने गूगल से डाउनलोड कर रखी इमेड तो इसको पर हम काम करेंगे और देखेंगे कैसे पिंपल्स असान तरीके से हम हटा सकते हैं तो इसको मैं ओपन कर लेता हूँ अदो फोटोशॉप में जो कि मेरे पास सीसी है 2015 वाला तो यहां पर ओपन हो चुकी है अब फोटोशॉप का पहला रूल है यह कि आप ओरिजनल लेयर पर कभी भी वर्क ना करें कि हम कंट्रोल जैसे कॉपी कर लेंगे कॉपी करने के बाद नीचे वाली को हाइड करना है अब आप इसके एक और लेयर करेंगे इसके बाद हम करेंगे इस बीच वाली लेयर पर काम ठीक है दोस्तों इसके पर हमारा सारा काम होगा हम जाएंगे फिल्टर हुआ है अब यहां पर देख रहेंगे सर्फिस बिलयर इस पर हमें जाना है एक बैसे करता क्या है जैसे कि आप में देखा जैसे मैंने क्लिक किया इसने जिन इसकिन को softness smooth में convert कर दिया तो मैंने preview लेके on कर रखा है तो मुझे preview दिखा रहा है तो मैंने यहां पर इसको click क्या हो यहां पर देखे यह preview दिखा रहा है तो काफी हद तक यह भी image हो चुकी है तो आपकी यह depends करता है कि आप यह setting कैसे रखे आपकी image पर depend करता है कितने pixels की है तो मैं अपनी subset में setting कर देता हूँ मैंने यहां पर threshold किया है 8 और radius limba में करीबन जो मुझे अच्छा लगे surface blur जो है वो skin पर काम करता है जो dark colors होते हैं वो उनको छोड़ देता है जैसे कि यह पर जो यह आपकी आइस के पल के दिखे रही है तो इसको छोड़ दिया है तो इसको मैं 20 ही रख देता हूँ 20 पर सही था ठीक है ओके 20 एक चलेगा ओके इसको करेंगे आप करने के बाद अब हम इसको spot healing brush tool से pimples को और हट आएंगे तो हम जूम करके यहां पर हम लेंगे spot healing brush tool इसका कंट्रोल जी अगर आपको keyboard score shortcut के बारे में और जानना है तो आप मेरी यह video देख सकते हैं आपके link description में दिया गया है और आपको कार्स में भी मिल जाएगा तो हमें healing brush tool लेना है spot healing brush tool इसका size आपको अपने हिसाब से रखना है यह आपका पिप मल्स कितना size का है तो अब हम इस पर काम करते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो कर अब जितना zoom करके काम करेंगे यह अपना अच्छा हम बनेगा देखने में लगेगा और तो इसलिए मैं zoom करके कहरो कर दो कर दो कर दो आपको दिख जाती है जो कि जूम आउट में नहीं देखती है तो दोस्तो यह अब हो चुका है यहां तक अब में यहां पे इसको छोड़ देता हूं तो अब जब देख सकते हैं हमने फिल्टर अप्लाय किया सर्फिस बर उससे ही हुआ है इसके जो बाले है वो भी हलके हलके से स्मूत हो चुकी है तो हम उसको सही करते हैं और होटो पे भी फर्फ कड़ा है इसके लिए हमने जो दो लेयर कौपी करें ते एक पे हमने काम किया और एक पेज जो उसको हमें छोड़ रखा है इसको हम एक्ट्यू करेंगे तो यह प्राना आगया है देखिये कितना बदलाव आ चुका है तो इसके हम क्लिक करेंगे इसको हम करेंगे इसको प्लेक फिलब करेंगे तो यहां पर ब्लेक ले दिजी इसको ब्लेक से फिलब कर दीजिए इसके बाद देखिए वह ब्लेक चुका है क्योंकि वह हाइड हो गया ब्लैक चुपाता है वाइड दिखाता है यह तो आपको पता ही होगा है तो अब हम ले लेते हैं जूम कर लेते हैं और ले लेते हैं तो अब जैसे ही डियर मास्क पे क्लिक करके इसको अप्लाइं करेंगे तो आप दीखिए कि इसकी जो पराने प्रापर्टीज है वह आ गई है इसको इनकी आइस पे चला देते हैं अलका साथ ताकि जो इसकी वाली टॉन है वो निखर किया जाए जैसर कि आप देख सकते हैं होटो पे भी थोड़े बोट इनकी निशाने तो इसको भी हम दोर करते हैं आप दोस्तों इस तरह से हम तोड़ा आप देख सकते हैं कैसे हुआ मैं आपको दिखा देता हूँ आप पहने और अब में कितना अंतर है अपको दिख सकते हैं अब देख सकते हैं कितना अच्छा बदलाव हुआ है वो भी हमने सिस्प दो स्टेप में इसको किया पहले हमने पर सर्फेस बलर से इसको अमने कि इन टॉन को स्मूथ किया उसके बाद हमने हीलिंग डैस्टोल से जो बाकी रहते थे हमने उसको हील किया उसके बाद फिर हमने थोड़े बहुत करेक्शन से इस इमेज को सही कर लिया तो इस तरीके से आप अच्छे से कर सकते हैं और यह बहुत ही सिंपल रिकसे सब यह पर काजबा सकता है आप कि आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट में बताइए मुझे कि कैसा आपको यह वीडियो लगा या और आप मेरे फेस्बुक पेस से भी कनेक्ट हो सकते हैं जिसका मेरे दिस्क्रिप्श में कि आपको और कौन सी वीडियो चाहिए देखने को तो मैं उस चीज पर काम करूँ कैसा लगा आपको यह वीडियो जरूर बताइएगा और प्लीज मेरा चैनल अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा मिलते हैं अगली वीडियो है कर दो चैनल कर दो चैनल